हलो बच्चों में ममता जिन क्लास 11 एकोनोमिक्स के नदर आपका एक बार फिरसे सवागत करती हूँ लेसन नंबर 6 चल रहा है अपना परिक्षपड के माप इसकी दो वीडियो अपने देख लिए और दोनों वीडियो के अंदर अपने जान लिया था कि सांकी की वेधी के द्वारा किसी समस्य का समयधान करने के लिए केंदिय प्रवर्ति के माप सफिशन नहीं है इसलिए अपने आपकी रण के माप देखे थे, आपकी रण का एक पहला जो पहला माप विस्तान जिसको रेज कहते हैं का आपने अध्यन व्यक्तिकर्षणी, खंडित और अखंडित तीनो शुलियों में कर लिया है, लास्ट विडियों के अपने चतुर्थक विश्लन QD को क् व्यक्तिकर्षणी में, आज अपने देखेंगे खंडित श्ली के अंदर चतुर्थक विश्लन और अखंडित श्ली के अंदर चतुर्थक विश्लन, सबसे में बात करेंगे खंडित श्ली में चतुर्थक विश्लन, जैसा कि मैंने आपको बता दिया था, कि खंडित श्ली क तो वहां पर अपने आवरती को इदनोर किया था आवरती अड़तात फ्रेक्वेंसी की हमें आवशक्ता नहीं थी लेकिन इदि अपन चतुरतक विश्णन निकाल रहें तो हमको आवरतियों को भी देखना होगा क्योंकि चतुरतक विश्णन जिस प्रकर अपन मध्धिका मीड यह निकालते हैं उसी तरह आपन चेत्वर तक विश्णन की भी गढ़ना करते हैं तो सबसे पेले अपने मुल्य लिख दी एक्स उनके आवरती दिखी हुई है अब जैसा कि मद्धिका के अंदर अपने सीफ निकाला था संचे बारंबार्थ यहां पर भी अपन संचे बारंब 156 जोड़ेंगे तो 349, 349 प्लस 140, 489, 4810 प्लस 50, 539 और 539 के दर अपन 3 जोड़ेंगे तो 542 आ जाएगा इस प्रकार अपनी संचे बारंबार्थ आ गए आपको अच्छे से बता है कि जो संचे बारंबार्थ आ का जो अंतिम पताता है वही अमारी आवरतियों का योग होता जाए यदि ये दोनों सेम आ गए अर्थात हमारा कोशन साई सर रहा है तो जो आवरतियों का योग करके देखे अपने 522 सा रहा है और स्येव का अंतिम पत भी 522 सा रहा है तो अपना एन हो गया 522 सा अब चतुरतक विशलन निकालना अपने व्यक्तिकर शनी में अस्तिक ल निकाल लो फिर q3 निकाल दो q1 निकाल लिख लिए वही एन प्लस वन उपन फॉर्थ टर्म फॉर्थ टर्म फॉर्थ टर्म तो एन अपना 542 उसमें एक जो ना 553 उसके अंदर 4 का भाग दिया तो 135 पिच्वतर आ गया अब अब आपन देखेंगे कि 105 पिच्वतर पिच्वत यह अपना q1 आ गया 135.75 अर्था यह अपना वर्थ आ गया जतुर तक विच्वतर आ गया क्यों आपको जैसे मध्यकावर्ब निकालते हैं ऐसे यहां पर qt के लिए वर्थ निकालेंगे तो अपना वर्थ आ गया यह वल आ गया अब आगे बात करते हैं अपन q3 तो q1 की value आगई 135.75 जो की 193 के अंदर आया इसी प्रकार अपना जो q3 के लिए 3n प्लस 1 अपन 4 तो 3n प्लस 1 अपन 4 के लिए वही फर्मुला अपना जो n कहा था अपना 542 542 के अंदर एक जोड़ा तो 543 उसमें 3 का multiply करके 4 का divide के तो 407.25 अब अपने दोनों के अंदर difference क q3 की value आगे अपनी q1 का जो परत का माना गया 5 और q3 के परत का माना गया 7 तो 7-5 अपन 2 2 में 2 का divide किया है तो 1 अर्था अपना जो चतुर तक विश्लन का माना गया 1 और जब अपन को coefficient of qd जो इसका coefficient निकल लाए अपनको चतुर तक विश्लन का तो वही q3-q1 अपन q3 प्लस q1 तो दोनों का जो डिफ्रेंस ता 2 था दोनों की सब डूल हो थी तो मैं डूल हो का divide किया तो 0.17 अपना coefficient of qd आ गया तो बहुत ही सिंपल है जिस प्रकारपन मध्य का निकालते हैं वैसे ही करना है बस यहां पर 2 की बजाए 4 का बाग देना है q1 निकाल एक लिए n प्रस 1 मे आ गया 5 इसी प्रकार q3 की value आया थी 407.25 जो कि 489 के अंदर से गुज़रेगा तो इसका जो मुल्य है 7 तो इसके बत का मान आ गया 7 तो q3 आ गया अपना 7 और यहां पर एक चीज़ आप और भी लिख सकते हो कि q1 और q3 की value अपन यहां पर लिख सकते कि q1 तो अपना आ गया और q3 आ गया था 7 तो 7 में से 5 गया तो टू बचा और टू में टू का डिवाइड गया तो इस प्रकार condition के अदर आपने ज़तुर तक विश्ण की गढ़ना कर दी अब बात करते हैं अपन अखंडिश्णी के अदर आपन ज़तुर तक विश्ण की गढ़ना कैसे करेंगे तो आप रतिया है यहां पर भी आप सी एफ निकाल लेजिए 5 का 5 6 5 11 11 12 23 23 23 33 43 40 अब इसके लिए थोड़ा सा फोर्मूले में डिफ्रेंट से बाकी क्यूबन क्योंतरी एसा ही निकालना है अपनों एक छोटा सा फोर्मूला है क्यूबन इस एकल टो एलवन प्लस आई ओपन एफ चैन चैन तक विचलन की जो विचलन का वर्घ आए इसकी संचे वारवब़ता है और सिय होता है अब 10 के इसमें से गुजर रहा है अपना 10 इसमें से गुजर रहा है तो अपना Q1 का जो वर्ग आ गया प्रथम जो विचलन के लिए वर्ग था वो 10 से भी 611 आ गया अब इसके लिए आप Q1 की निकाल देजिए तो L के आ गया इसकी निमने सीमा 10 फिर अपना आई डिफ्रेंस 10 में से 20 गया 10 फिर इसी के आवरती 6 लिग दिया फिर अपनको निकाल लाए कि Q1 तो Q1 आपना क्या था 10 तो 10 लिख दिया और इसके पूरो वर्ग की संचे बरांता 5 10 में से 5 गया तो 5 10 इंटो 5 50 बटा 6 50 में 6 का भाग लगा के 10 जोड देजिए तो 88 अपन 33 अ अपने किसमें से गुजरेगा से यह अपना आ गया Q3 वर्द आ गया अब Q3 वर्द की निम्न स्वीमा 30 तो फॉर्मोले के अंदर 11 की जगा लिख दीजिए 30 फिर डिफ्रेंस अंत्राल तो 10 है F इसके आवरती 10 फिर अपना 30 क्या था Q3 निकाल रहा था और इसके पूरो तो 30 में से 30 में तो सार और इसमें 10 में से 10 को काटा था एक तो 30 प्लस सार से थीस तो Q3 की वेल्यू आ गया 37 Q1 की वेल्यू आ गया थी अपनी 18.33 और Q3 की वेल्यू आ गया 37 अब इस दोनों को माइनस कर दीजिए 37 माइनस 18.33 अपन टू डिवाइड बाए 2 तो 9.33 आ अपना गया चतुर तक विश्ञंड अब कोफिशेंट निकाल लाएं तो दोनों के माइनस में दोनों के प्लस का डिवाइड कर दीजिए दोनों का माइनस 18.67 दोनों का प्लस एड करने पर 55.33 और उसको डिवाइड करने पर 0.34 इसका कोफिशेंट और QD आ गया इस प्रकाट चतु अब अपना बसता है अपकी रड़ देखा आज अपने देख लिया खंडि और अखंडि शेणी के इंदर जटुएतक विश्ञं इस प्रकार अपना जटुर्तक विश्ञं भी कंप्लेट हो गया अब अपना बसता है आपके रड़ के मापके अंदर दो चीज़ और बसती है माध्य विश्लक और मानक विश्लक तो अगली वीडियो के अंदर अपन पढ़ेंगे माध्य विश्लक और मानक विश्लक तो आप मेने नोट्स को अच्छे से देखिए इनके नुमरिकल को आप सोल करते रही है ताकि झाल झाल झाल